बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे और बहुत पुरसुकून होंगे। अल्लाह पाक आपकी ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा करें। तो आज मैं बना रही हूँ जी crispy chicken wings. तो chicken wings है यहाँ पर मेरे पास 750 ग्राम्स। सॉल्ट जाएगा जी इसके अंदर वन टीस्पून, आप इससे ज़्यादा भी ले सकते हैं। अनियन पाउडर है वन टेबल स्पून, गार्लिक पाउडर इसके अंदर चला जाएगा वन टेबल स्पून, पेपरिका इसके अंदर चला जाएगा वन टेबल स्पून, ब्लैक पेपर का यूज़ यहाँ मैं कर रही हूँ, ये जा रही है जी वन टीस्पून। वाइट पेपर का यूज़ भी आप यहाँ कर सकते हैं। अच्छे तरीके से इसको मिक्सअप करेंगे और मिक्सअप करने के बाद जी मैं इसकी मैरिनेशन में यूज़ कर रही हूँ, मैं 7UP का यूज़ कर रही हूँ। आप कोई भी कार्बोनेटेड वाटर, आप सोडा वाटर कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं। ये देखें जी, ये मैं इसके अंदर डाल रही हूँ हाफ़ कप। इसके साथ इसकी मैरिनेशन बहुत अच्छी होगी, हमारी विंग्स बहुत ही क्रिस्पी बनकर रेडी होंगी। तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप इसको बड़े chicken के पीसेस के साथ भी कर सकते हैं, chicken के किसी पार्ट के साथ भी आप इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। Then जी सेकंड स्टेप में यहाँ पर हम कोटिंग की तरफ आ जाते हैं। तो मैंने दो एग्स ले लिए हैं, उनको मैंने बीट किया है और उनके अंदर मैं कॉन्डिमेंट्स नहीं डाल रही। मैंने जो मैरिनेटेड मेरे पास यहाँ पर विंग्स हैं उनका जितना भी एक्स्ट्रा यहाँ पर इनके अंदर जो हमारा 7UP वाला जो एक लिक्विड था जो मैरिनेटेड बैटर के अंदर, हम वो यूज़ कर रहे हैं ताकि हमारी कोई चीज़ भी वेस्ट ना जाए। ड्राई फ्लावर मैंने ले लिया जी दो कप, उसके अंदर मैंने नमक डाला है वन टीस्पून, पेपरिका डाला है मैंने वन टीस्पून, गार्लिक पाउडर भी यहाँ पर वन टीस्पून आप डाल सकते हैं और साथ मैंने डाली हैं थोड़ी सी काली मिर्चें, वो तकरीबन आप हाफ़ टी स्पून डाल दें। उसके बाद जी सबसे पहले हमने इसको ड्राई बैटर में ऑल पर्पस फ्लावर में हम थोड़ा सा इसको इस तरीके से डालेंगे, कोट करेंगे। Then हम इसके एग मिक्सचर में डालेंगे और डालने के बाद अगेन हम इसको ड्राई फ्लावर के अंदर डालेंगे और अच्छे तरीके से आपने इसको करना है प्रेस। आपने इसको इतना सॉफ्टली नहीं करना, इसको प्रॉपर आपने दबा दबा कर आप इसको जितना प्रेस करके आप अप्लाई करेंगे उतनी ही अच्छा आपका क्रम्बी एक टेक्सचर आएगा, बहुत अच्छा आपका टेक्सचर आएगा। ये देखें, इसको आप जितनी मेहनत आपकी इस यहाँ पर ड्राई बैटर में आप करेंगे उतना ही आपका पॉजिटिव और इतना अच्छा रिज़ल्ट आएगा। इस तरीके से मैं करते हुए यहाँ पर मैंने सारी यहाँ पर विंग्स रेडी कर ली थी। फ्राइंग की तरफ आ जाते हैं जी। तो ऑयल को आपने स्टार्ट में फ्राइंग के लिए आपने जब आपने ऑयल को प्री हीट करेंगे तो आपने अपनी फ्लेम हाई रखनी है। उसके बाद जब आप विंग्स को इसके अंदर डालेंगे और डालने के बाद आपने कुछ सेकंड्स के बाद आपने फ्लेम को मीडियम करना है। अगर आप पहले से ही मीडियम फ्लेम पर इसको फ्राई करना स्टार्ट कर देंगे तो उसके साथ ऐसा होगा कि आपकी विंग्स निकलने के बाद जब आप बाहर निकालेंगे तो थोड़ी सॉगी हो जाएंगी। तो इनको पक्का क्रिस्पी रखने के लिए आखिर तक आपने क्या करना है कि हाई फ्लेम पे इनको फ्राई करना है स्टार्ट में, then आपने अपनी फ्लेम को बाद में स्लो करना है।
ये देखें because oil का टेम्परेचर जो है वो विंग्स डलते ही चेंज हो जाएगा तो जितना भी इसके ऊपर फ्लावर है वो सॉगी हो जाएगा। ये देखें जी, तकरीबन तीन से चार मिनट आप ईच साइड इनको फ्राई करें, लेकिन डालने के बाद आप इनको कुछ देर ना छेड़िएगा। बहुत ही मज़ेदार बनकर ये crispy wings रेडी हुई थी। आप इस रेसिपी को ट्राई करें और मेरे साथ अपना फीडबैक ज़रूर शेयर कीजिएगा। और मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है कि जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं काइंडली सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा और मेरी रेसिपीज़ को आगे शेयर कीजिएगा। चलती हूँ अपनी दुआ में याद रखिएगा और अपना ढेर सारा ख्याल कीजिएगा। फ़ी अमान।